साइबर क्रिमिनल और बैंकों की बीच तू डाल डाल मैं पात पात का खेल चल रहा है एक शक्स के पास ना कोई OTP आया और ना ही किसी लिंक पर उसने क्लिक किया ना ही कोई मैसेज आया सिर्फ एक ब्लैंक कॉल आई और बैंक अकाउंट से 48 लाख रुपे उसके निकल गया साइबर ठगी का ये हैरान कर देने वाला केस दिल्ली का है जहाँ एक सिक्यूर्टी सर्विस के निदेशक योगेश यादब से ठगों ने बिना OTP पूछे उनकी कमपनी के अकाउंट से 48,63,000 रुपे निकाल लिए ये 11 नवंबर की बात है जब योगेश के पास पहले कुछ ब्लैंक मैसेज आये और कुछ दिर बाद ठगों ने उन्हें फोन करने शुरू कर दिये योगेश ने फोन ठाया तो दूसरी तरफ से कोई आवाज नहीं आये कुछ दिर बाद योगेश ने मैसेज देखने के लिए अपने मुबाइल फोन को चेक किया तो पता चला कि उनके अकाउंट से पैसे कट गए है अभी तक तो ये कहा जाता है कि अगर आपने किसी को OTP नहीं बताए तो आपके साथ बैंक फ्रॉड नहीं हो सकता लेकिन अब साइबर क्रिमिनल्स ने इसका भी तोड निकाल लिया है और दिल्ली में बिना OTP बैंक फ्रॉड का ये पहला मामला बताए जा रहा है देखिए कि किस तरह से ये खिलवार यहां पर किया गया और इस वक्त मेरे पास पीडित योगेश की उस चिकायत की कॉपी है जो उन्होंने पुलिस को दी है ये वो कॉपी है जिसमें उन्होंने पुलिस को तमाम जानकारी दी और इसमें उन्होंने कहा है कि किस तरह से उनके account से पैसे निकाले गए हैं यानि आप ये जानिए कि किसने transaction किये गए और ये transaction पांच बार किये गए हैं और इसमें उन्होंने लिखा है कि RTGS के थूँ सांतू भॉमिक के account में लगबग 12 लाक रुपे RTGS किये गए यानि फंड ट्रांसफर किया गए इसमें एक बड़ा पॉइंट ये है कि ये फ्रॉड RTGS के जरीए यानि रियल टाइम ट्रांसफर के जरीए हुआ है और चार बार में 48 लाक रुपे से जादा निकाल लिए गए पहला ट्रांजेक्शन 12 लाक का है और ये शंतू भॉमिक नाम के शक्स के bank account में गया है दूसरा ट्रांजेक्शन भी 12 लाक का है जो भासकर मंडल नाम के शक्स के bank account में गया है और दो ट्रांजेक्शन 10-10 लाक की है और पांचवी ट्रांजेक्शन 4,63,000 रुपे की है और इस तरह कुल 48,63,000 रुपे का ये बैंक फ्रॉड हुआ है और ये साती साथ उसने ये मेरे पास इस वक्त ये पूरी कॉपी है कि उनके अकाउंट से किस तरह से पैसे निकाले गए और ये पूरा लेखा जोका इसमें मेंशन है साती साथ इसमें जो शिकायत की गई है उसी में पांचो ब्योरे यहां पे रखे गए है एकाउंट के बारे में जानकारी दी गई है साती साथ बताया गया है कि RTGS किस एकाउंट में हुआ शक्स का नाम क्या है और कितने अमाउंट वहाँ पर ट्रांसफर किये गए सबसे पहले बता है कि कितने बज़े ये कॉल आया था और क्या वो मिस कॉल था या फिर कैसे आपके पास ये कॉल आ रहा है एकाउंट से पैसे कैसे कट गए यह miss call नहीं था सर बेसिकली यह सबी calls थी और संडे को 30 नौमबर को मेरे पास call आता है लगबग 100 calls आये हैं वो सब computerized call थी ना कि कोई जैसे mobile number होते हैं लाइक इस तरह के नहीं थे हम कोई call disconnect करते हैं तो अगेन एक नए number से call शुरू हो जाती है तो इस तरह यह सिलसला लगबग एक डेड़ गंटे चलता रहा और बीच में हमने जैसे flight mode पे किया phone तब वो बंद होता था लेकिन हमने देखा in between जैसे हमने flight mode पे अपना phone किया कुछ समय के लिए तो उसमें हमारे जो message आए debit के 12-12-12-2 transaction के 10-12-2 transaction के और 4-13-8-0 transaction के उसके लिए हमने तुरंट मेरे पास बैंक वडोदा के जो जहां पर हमारा account है उस manager से मेरे पास number save है तो manager से बात की तो manager ने मुझे guide किया कि 1930 पे आप call कीजिए so that आपका amount वहां पर कोई OTP आया था आपके पास जब ये call आ रहा था तो नहीं कोई OTP हमसे ना लिया गया ना कोई OTP आया उस transaction का सिरफ हमारे पास debit के SMS आये हैं अच्छा जब ये call आ रहा था तो क्या उस call में कोई आप से बात कर रहा था कोई number या OTP CR कर कुछ इस तरह की बाते हुए हैं नहीं हम से कोई वोईस नहीं आ रहे थी हम तो कर रहे थे एक दो अधाया भी था बड़ कोई जवाब नहीं आथा था इसलिए हम ने बाकी कोई उठाई भी यह कोई उठाया नहीं हमने कोई उठाया नहीं हमने बहुՆ रहा है । तो ये अधु ze brug यह पया i5 प्लस के concrete यानि ना किसी लिंक पर उन्होंने क्लिक किया ना ही OTP आया अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर बिना OTP ये बैंक फ्रॉड हो कैसे गया इस मामले में पुलिश को शक है कि इस ठगी को अंजाम देने के लिए साइबर ठगों ने सिम स्वाप किया है लेकिन ये सिम स्वाप क्य जरीय सिम को क्लोन करके नकली सिम बना लिया जाता है उसके बाद हैकर आपके फोन नंबर के सिम को अपने नाम से एक्टिव कर लेता है और एक बार सिम एक्टिव हो जाने के बाद साइबर ठग के पास आपके फोन पर कंट्रोल हो जाता है और सिम स्वापिंग का एक और जर एक बार नया SIM card activate हो जाने के बाद वो PDT के mobile number पर control प्राप्ट कर लेते हैं और फिर PDT के सभी OTP number और SMS swap किये गए SIM पर आने लगते हैं इस तरह hackers PDT के account से खुद के account में पैसे transfer कर लेता है SIM swap से mobile number के जरीए OTP हासिल किया जा सकता है फिर आपके bank account से तमाम पैसे निकाले जाते हैं और दिल्ली में 48 लाग से जादा की cyber ठगी के case में ऐसा ही हुआ होगा इसकी संभावना cyber experts भी चताते हैं TG से जो cyber crime बढ़ रहा है वो है ऐसे भीड़बार वाले के इलाकों में जब आप जाते हो या कि कोई भी रोड पर चलता हुआ कोई भी आदमी आपसे आपका phone मालता है और बोलता है कि आप उसको emergency है और emergency में उसको call करना है तो हम कई बार अपना phone unattended उनको दे देते हैं इस process में कई बार आपके phone पे नजर अगर नहीं focus नहीं है तो उस दोरान वो किसी तरीके से आपके phone के उपर star, two, one करकर भी कई बार वो अपना call forwarding वाला option होता है वो उसको on कर लेता है तो जितनी भी calls आपके number पर आती है वो calls automatically उसके number पर forward हो जाती है अब इस से होता है कि आपके जो OTP होते हैं वह दो तरह से generate होते हैं एक होता है आपका SMS से जो OTP जनरेट होता है दूसरा होता है call से अगर आपके पास SMS से OTP नहीं आ रहा तो उसमें option होता है कि आप call से भी OTP मंगवा सकते हो जो क्रिम्नल होता है, वो क्या करता है, वो कॉल से OTP जनरेट करता है, आपके पास कोई OTP नहींाता, फिर में उसके पास वो कॉल से OTP जाता है, वो आपके OTP को यूज करके आपका एकांट खाली कर देता है। और 32,000 मामलों में FIR भी दर्ज की गई है सरकार ने दावा किया है कि इन 3 सालों में 180 करोड से जादा साइबर फ्रॉड ट्रांजेक्शन्स को रोकने में सफलता हासिल हुई है साइबर फ्रॉड को रोकने के लिए OTP का नियम आया और अब OTP का तोड साइबर ठगों ने सिम स्वैपिंग के जरिये निकाल लिया है इसकी जानकारी सरकार को भी है इसलिए पिछले मैंने ही भारत सरकार के दूर संचार विभाग की तरब से एक नया सिम कार्ड नियम लाया गया है और नया नियम के तहट सभी टेलिकॉम कंपनियों को निर्देश दिये गये हैं कि नये सिम के एक्टिवेट होने के 24 घंटे तर SMS की incoming और outgoing सुविधा को बंद रखा गया जाएगा और नया नियम के मताबिक सिम कार्ड या नंबर बदलने की request मिलने के बाद टेलिकॉम operator को ग्राहक को इसका notification भेजना होगा इसके अलावा सिम कार्ड धारक को IVRS कॉल के जरिये सिम कार्ड या नंबर बदलने की पुष्टी करनी होगी सिम कार्ड के जरिये होने वाले bank fraud को रोकने के मकसद से ही ये नया सिम कार्ड नियम पेश किया गया है लेकिन सिर्फ नियम बनाने से cyber fraud नहीं रुकेंगे इसके लिए लोगों को भी जागरूक और सतर्क होना पड़ेगा क्योंकि cyber अपरादी ऐसे ही लोगों को अपना शिकार बनाते हैं जो अपने financial transactions को लेकर असावधानी बरतते हैं और ये सच्चा ही है इसलिए हमारा मकसद हमारा उद्देश यही था कि हम आपको सावधान करें और अब आज का सवाल